Hello guys, welcome back to another video. इस वीडियो पे हम लोग जानेंगे, बहुत सारे स्टॉक्स की कवरेज करेंगे, कौन से स्टॉक पे कैसी मोमेंटम हो सकती है, कहाँ पे स्टॉक का सपोर्ट हो सकता है, क्या आपने इस स्टॉक पे पैसे लगा के रखे हैं तो आपके लिए इम्पोर्टेंट लेवल्स क्या होने चाहिए, कहाँ पे स्टॉक को सेल आउट करके बाहर निकल जाना चाहिए और कहाँ पे स्टॉक को बाई करना चाहिए। ये आप इस वीडियो के माध्यम से बहुत सारे स्टॉक्स की यहाँ पे हम लोग रिव्यू करेंगे। उसमें सबसे पहले reliance इंडस्ट्री को हम लोग देखेंगे और जानेंगे कि इस स्टॉक पे क्या चल रहा। और मैं पिछले कई दिनों से reliance इंडस्ट्री पे वीडियो कवर कर रहा हूँ और कंटिन्यूअसली पाँच से सात स्टॉक की रिव्यू करने की कोशिश करता हूँ। तो देखिए, reliance इंडस्ट्री पे 2000 का लेवल काफ़ी इंपॉर्टेंट है। 2000 के लेवल पे स्टॉक का अच्छा खासा सपोर्ट है। स्टॉक पे आप देख पा रहे होंगे उन्नीस सौ नब्बे रुपये का एक अहम सपोर्ट है जो स्टॉक तोड़ नहीं रहा। पिछले कई दिनों से, पिछले चार पाँच दिनों से, इवन एक वीक से आप देख पाएंगे कि ये स्टॉक 2000 के लेवल पे आते ही फिर से इस पे बाउंस बैक देखने को मिलती है और स्टॉक लगभग इक्कीस सौ रुपये तक जाता है और फिर प्रॉफिट बुकिंग चालू हो जाती है। आपने आज के भी ट्रेडिंग सेशन पे देखा होगा कि स्टॉक ने 2000 के लेवल को टच नहीं किया और वहाँ से स्टॉक ने फिर से अपने आप को ऊपर की ओर जाने की कोशिश की। स्टॉक हंड्रेड डे के मूविंग एवरेज को काफ़ी ज़्यादा अहम यहाँ पे सपोर्ट लेता हुआ दिख रहा, जो कि 2006 रुपीज़ का है और स्टॉक की क्लोजिंग आज हंड्रेड डे के मूविंग एवरेज से थोड़ा सा नीचे हुआ। स्टॉक को 1990 पे हम लोग लास्टली देखेंगे कि क्या ये स्टॉक इसको होल्ड कर रहा है या नहीं कर रहा। अगर ये स्टॉक इस लेवल को तोड़ता है, स्टॉक पे आपको एक अच्छी खासी फिर से गिरावट देखने को मिल सकती है और स्टॉक पे जो आगे के लेवल्स होंगे वो लगभग उन्नीस सौ रुपये पे जाके ये स्टॉक सपोर्ट लेता दिख सकता है। तो reliance इंडस्ट्री पे एक सपोर्ट के पास में है। अगर मार्केट ठीक ठाक रहा तो मुझे लगता है कि ये स्टॉक इस लेवल को नहीं तोड़ना चाहिए और अगर तोड़ता है तो फिर नीचे आप उन्नीस सौ रुपये पे ये स्टॉक को ट्रेड होते देख सकते हैं। बिकॉज उन्नीस सौ रुपये पे देखिए स्टॉक पे बहुत बार अपने आप को सपोर्ट लिया है। आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे और मैं जो दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ आप अच्छे तरीके से समझ रहे होंगे। तो ये reliance इंडस्ट्री पे अभी हाल फिलहाल के लिए ट्रेडिंग सेटअप बनता है। देखिए नेक्स्ट स्टॉक है IRCTC का और मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि IRCTC पे चल क्या रहा। तो IRCTC पे लगभग 1770 पे एक रेजिस्टेंस फेस कर रहा और मैं आपको पिछले कई दिनों से कह रहा हूँ कि देखिए स्टॉक बार-बार अपने आप को 1760, 1770 के आसपास में रेजिस्टेंस फेस कर सकता और जिस दिन सेवनटीन हंड्रेड सेवेंटी के ऊपर पे ये स्टॉक निकला आपको एक अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिल सकती है, जो इस स्टॉक को सबसे पहले 1800 पे ले जाएगा और 1800 के ऊपर निकलते ही नेक्स्ट टारगेट बनेगा 1850 का। तो इन दो टारगेट्स के लिए इस स्टॉक को यहाँ से अभी नहीं, जब तक 1770 का लेवल ये पार नहीं करता है, जो कि ये पिछले तीन चार दिनों से यहाँ पे देख पा रहे होंगे। मैं आपको थोड़ा सा जूम करके दिखाना चाहूँगा। 1770 पे ये स्टॉक अपने आप को रेजिस्टेंस फेस करवा रहा, because ये जो एक चैनल था आप देख पा रहे होंगे स्टॉक पे बहुत दिनों तक यहाँ पे ट्रेडिंग हुई थी और जैसे इस लेवल को तोड़ा था उसके बाद स्टॉक पे अच्छी खासी मोमेंटम आई थी। तो अभी जब स्टॉक नीचे आया है तो नीचे आपको जब तक ये 1770 क्रॉस नहीं करेगा फर्दर मोमेंटम देखने को नहीं मिलेगी। अहम सपोर्ट कहाँ पे है, तो 1700 पे इसका 50 डे का मूविंग एवरेज है, तो 1700 पे एक नीचे सपोर्ट है, अगर नीचे घिसकता है तो 1700 पे ये स्टॉक रुकना चाहिए, जो कि सत्ता पचास पॉइंट साठ पॉइंट नीचे आपको एक सपोर्ट नज़र आता है। उससे नीचे अगर जाता तो सोलह सौ रुपये से नीचे मुझे स्टॉक बिल्कुल नहीं दिख रहा। अगर 1600 पे आ जाए तो एक अपॉर्चुनिटी मानिएगा, स्टॉक पे एक बार यहाँ पे ख़रीदारी की जा सकती है और यहाँ से 10-20 पॉइंट नीचे स्टॉप लॉस मान के, because 100 day का मूविंग एवरेज 1560 के आसपास में है, तो ये लेवल आपके लिए इम्पोर्टेंट होगा। ये स्टॉक काफ़ी अच्छा है लॉन्ग टर्म के पोर्टफोलियो के लिए और reliance इंडस्ट्री भी। देखिए Tata motors पे आज के मार्केट की गिरावट के बाद भी स्टॉक पे गिरावट नहीं आई थी, because stock का जो सपोर्ट है वो नीचे 285 पे है और मैं कंटिन्यूअसली आपको बता रहा हूँ कि जब तक 285 का लेवल ये नहीं तोड़ता नीचे जाने की गुंजाइश बहुत कम है और अगर ये नीचे जाता है तो फिर आपको फिर 260 के आसपास में ये स्टॉक दिखेगा। अगर ये स्टॉक नहीं तोड़ता दो सौ पचासी को, जो कि कंटिन्यूअसली सपोर्ट पे काम कर रहा, तो स्टॉक पे मोमेंटम आपको दिख सकता है और वो मोमेंटम 315 तक का मोमेंटम हो सकता है। तेरह सौ पंद्रह रुपये पे इस स्टॉक का 20 डे का मूविंग एवरेज है जो इसका रेजिस्टेंस फेस करवा सकता है और 1315 पे आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे रेजिस्टेंस पे। तो एक एक जोन जो चल रहा नीचे की तरफ दो सौ अस्सी पचासी और ऊपर की तरफ 315, इसी के बीच में ये स्टॉक अभी प्ले होता दिख सकता है। अगर दोनों में से किसी का लेवल ये पार करता तब फर्दर आगे आपको मोमेंटम दिखेगी। देखिए नेक्स्ट स्टॉक है पॉलीकैब का, और पॉलीकैब में मैं आपको पहले से कह रहा हूँ कि इस स्टॉक को ज़रूर रेडार पे रखिए। देखिए आज इस स्टॉक पे मोमेंटम तो आई थी बट स्टॉक ऊपर की तरफ सस्टेन नहीं किया और 1350 पे इस स्टॉक का सपोर्ट है। अगर किसी ने इसे बाई कर रखा तो 1350 के नीचे अगर जाए तो स्टॉक को एक बार ज़रूर यहाँ से बाहर निकलने की कोशिश कीजिएगा, क्योंकि फिर से इस स्टॉक पे 1300 के लेवल तक का यहाँ पे नीचे डाउन साइड देखने को मिल सकता। अपसाइड कहाँ से मिलेगा, तो अपसाइड जब तक 1390 को ये नहीं निकालता है तब तक इस स्टॉक पे आ, मतलब 1390 को क्लोजिंग बेसिस पे तोड़ना चाहिए। 1390 पे क्लोजिंग हुई तो आप इस स्टॉक पे और भी फर्दर मोमेंटम देख सकते हैं।
देखिए नेक्स्ट स्टॉक है affle India, because affle India के बारे में बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया था। एफिल India पे क्या चल रहा, तो देखिए एफिल India एकदम सपोर्ट के आसपास में है, इक्यावन सौ चालीस पैंतालीस का ये लेवल है, five thousand one hundred forty और फोर्टी फाइव का, जो ये स्टॉक रिस्पेक्ट कर रहा है इस लेवल को। जब तक ये स्टॉक इस लेवल को ना तोड़े, इस पे नीचे पे डाउन साइड आपको बहुत ज़्यादा देखने को नहीं मिलेगा। अगर ये डाउन साइड जाता भी है तो अड़तालीस सौ नब्बे और उनचास सौ, ठीक है, इस लेवल पे ये स्टॉक आपको यहाँ पे सपोर्ट लेता दिख सकता है। और अगर यहाँ पे सपोर्ट नहीं लिया तो फिर आप इस स्टॉक पे फर्दर गिरावट देखने को। तो एफिल India पे ये स्टॉक इतना ज़्यादा चल चुका है कि फ्रेश खरीदारी अभी तो इस स्टॉक पे नहीं बनती है। अगर आप छोटा सा पोजीशन बना सकते हैं तो आप एक पोजीशन बना सकते हैं। जब तक ये स्टॉक फाइव थाउजेंड वन फोर्टी के आसपास में ना आए तब तक फ्रेश पोजीशन ना बनाए। हो सकता है स्टॉक पे आपको नीचे की तरफ और भी डाउन साइड देखने को मिल सकता है। तो ये थी कुछ स्टॉक की कवरेज। अगर आपको किसी स्पेशल स्टॉक की कवरेज चाहिए तो हमें कमेंट सेक्शन पे कमेंट कीजिए, या फिर खुद से विजिट कीजिए करके इस वेबसाइट के माध्यम से आप टेक्निकल सपोर्ट्स को देख सकते हैं। ये मार्केट स्क्रीनर डॉट कॉम के आ, मदद से आप यहाँ पे शॉर्ट टर्म पे जो पोजीशन बनाते हैं उसका रेजिस्टेंस सपोर्ट सारी चीज़ों को देख सकते हैं, और इसके अकॉर्डिंगली काम करने से हो सकता है आपको एक अच्छा खासा ट्रेडिंग सेटअप मिल जाए और आराम से आप इसे एब्जॉर्ब कर सकते हैं। मैं आशा करता हूँ आपको बहुत सारी चीज़ें इस वीडियो के माध्यम से बता पाया हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे।